पाप रिटिंग लिए मेने जरूर होगे कि जितर की साइट फिए नहीं है उधर की शॉट मारकर आज में आज आरहम से मारते हैं झाख हैte खाड़ ऑम यहां पर फिल्डर नहीं है मानिक कोर्षेस में काफी बार हम लेट हो जाते हैं और पर फेक्ट हमारी बहुत कम टाइमिंग रहती है तो परफेक्ट टाइमिंग कैसे करना है वह मैं आपको आज के सिलुए मैं बताता हूं और जैसे कि मैं आप लोगो को देखो इस आउट हो ग अपना हाफ एन आवर आदा गंटा अगर दिन में देते हो इस चीट को देन आपकी जो बैटिंग विक्तम परफेक्ट हो जाएगी ठीए और अगर आपको अजले लिए आप करना हैं और आप लोग किसी टॉर्णमेंट में नहीं हो मतलब दोसके चैलेंज लगा बैटे हो ए के बाद ऐसे खेलना है श्ट्रोक्ट खेलने हैं लॉफ्ट नेविल मत करना ठीक है बाउंटरी फिर भी जाएगी जिता मत करो बट लॉफ्ट नेविल मत करना अगर आपके बिकेट जादा गिर रहे हैं आपके टाइमिंग कारी खड़ाब हो चुकी है तो और हाँ एक बात पर जब भी खेलो न अपना नेट ऑफ करके खेलना अगर आप लो मल्टी प्लेयर मोड नहीं खेल ले हो तो कोई के मैच खेले हो तो टेस्ट मैच खेले हो तो नेट आफ करके हो अब जिदे की साथ फील्डर नहीं है उधर की साड़ आपको मारना तो है बट जब कि आपकी तो टैमिंग बैटर हो जाता है, तो टैमिंग कब बैटर होती थी तो मेलि जा था जब बालब जोड़ चगा होता है उसके ग shift घुढत का छोड़ दीया है यह स्क्रीन पर देख्वधेर्या को तुम्हारे सामने मैने बोलकर nine लगा दिया ठीक है पर्फेक्ट टाइमिंग होती जब बॉलर बॉल छोड़ रहा हूँ उस वक्त मारने को में पर पर्फेक्ट टाइमिंग बोलते हैं और यह कैसे आप लोग मार होगा प्रेक्टिस इसके पड़ेगी इसी के लिए बोलना था सुरू में कि आप लोग किस आपके भी बिकेट जो हैं बहुत ज़्यादा गिरेंगे अच्छा में लिए आपको ऐसे द्यान करें तो अब मैं लेट हो गया है कितना जल्दी कर वाया था मैं है इसी के लिए में आपको प्रेक्टिस मोड पर करना ही पड़ेगा ठीक है यह आप लोग को ध्यान रखना है तब ही आपकी जो बैटिंग होगे एक दम बहुत प्रो लेविल के और काफी जादा बढ़िया बनेगी कि आप लोगों को इस तरीके से स्ट्रोक लगाने आपको बाउंटरी मिल जाए तो मैं आप लोगों को यह काफी च्छी ट्रिक आपको वर्क करेंगी ठीक है और आपक लोग आराम से किसी भी बॉलर के खिलाब कोई रिक्वाइबमेंट नहीं है चाहिए बॉलर कैसा भी हो ठीक है मैंने उसमें आपको मार के दिखाए था प्रक्टीकल देखे तो अभी देखो जब आपकी टैमिंग आप बैटर तो आपको करी लोगे आप लोगे आपको आपक इस पर चार है तो हमको यहां से पारी को समालना है और हमको पूरे स्टेडियम के चार तरफ शौर्ट हो माना है ठीक है जरूरी नहीं है कि आप लोग एकी साइड में लगे रहो फिल्डर नहीं है तो ठीक है तो जब तक आपकी फील्ड ऐसी नहीं हो जा ठीक है अब जैसी इसी फील्ड हो तो आप लोग कोसेश करोगे जाना आप लोग आउट ने की चांज़ ज्यादा होंगे तो जब भी आपको अटेकिंग फील्ड है कि भाई आप मैं किधर मारू जैना आप लोग आरा हम से सिंगल डावर फिर से खेलने लग जाओ क्योंकि आपको रंस आने इ एंडिक राइटी के लिए मुस्किल होता है रियल्टी और यहां पर गेम के अंदर भी तो यहां पर आपको में लिए पता किस चीज का ध्यान एकना मैं आपसे बताया है जैसे कि आप लोग को जब बॉलर हां से छोड़ रहा हो तब मारोगे तो जादा चांसे जोंगे कि आ दील हो पाएगा ठीक है इसके प्रैक्टिस करो यार प्रैक्टिस मोड के अंदर मां कि आप लोगो वीडियो पसंद आगया और तो पर सब्सक्राइब कर दो शेयर कर दी है आपने ग्रोप में दोस्तों के साथ और ऐसी वीडियो डेली लेके आते हैं तो आप आप